हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है sarikasvegkitchen में। फ्रेंड्स, आज हम मिलकर बनाएँगे कच्चे आम का तेल का चटपटा व मसालेदार अचार, और वो भी बिना धूप के, जो पूरे साल चलता है और ख़राब भी नहीं होता है। आप इसे पूरी, मट्ठी किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। और फ्रेंड्स, आज हम अचार बनाते समय ऐसी कुछ टिप्स भी शेयर करेंगे जो हमें ध्यान रखनी चाहिए अचार बनाते समय, जिससे हमारा अचार ख़राब ना हो। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और मेरे पेज को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए देखते हैं ये चटपटा और मसालेदार अचार हम कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक किलो कच्चा आम लिया है। ये मैंने राम केला आम लिया है क्योंकि इसका जो अचार बनता है अच्छा बनता है, बट आपके पास जो भी आम अवेलेबल हो आप उसका अचार बना सकते हैं। और मैंने इसके लिए इसको सबसे पहले धो लिया और कपड़े से पोंछकर अच्छी तरह से सुखा लिया है। फ्रेंड्स, अचार बनाते समय हमें ध्यान रखना है कि जो हमारा आम है वो अच्छी तरीके से सूखा हुआ होना चाहिए, उसमें किसी भी तरह की नमी, मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, नहीं तो जो अचार है वो ख़राब हो जाता है। अब हम इस आम को काट लेंगे। देखिए, हमें इसको पील नहीं करना है, ऐसे ही काट लेना है। मैं इसे नाइफ से काट रही हूँ, आप चाहे तो इसे सरौते से भी काट सकते हैं अगर आपको गुठली वाला अचार पसंद हो तो। देखिए, मैंने इस तरीके से इसके छोटे टुकड़े काट लिए। इस तरीके से हम ये जो सारा आम है वो काट लेंगे। देखिए, जब हमारा आम कट चुका है, अब हम इसमें दो टीस्पून नमक डाल देंगे और एक टीस्पून हल्दी पाउडर, और अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। दूसरी बात हमें फ्रेंड्स ध्यान रखनी चाहिए, अचार बनाते समय हम जो बर्तन यूज़ कर रहे हैं वो गीले नहीं होने चाहिए, वो अच्छी तरीके से सूखे हुए होने चाहिए, नहीं तो जो अचार होता है वो ख़राब हो जाता है। अब हम इसको ढककर छोड़ देंगे करीब 12 से 14 घंटे के लिए। जब 12 से 14 घंटे हो जाएं तब हम इसको चलाएंगे। देखिए, आप देख सकते हैं इसमें नमक ने कितना पानी छोड़ दिया है। अब हम इसको स्ट्रेन कर लेंगे। देखिए, जो इससे हमारा जो आम का जो पीसेस हैं, पल्प हैं, वो अलग हो गए हैं और जो पानी है नमक का वो अलग हो गया है। देख सकते हैं आप। अब जो आम की जो पीसेस हैं, अब हम इसको 10 से 12 घंटे रूम में पंखे के नीचे सुखा लेंगे। आप इसे किसी प्लेट में या कॉटन की या मलमल के कपड़े पे आराम से इसे सुखा सकते हैं। फ्रेंड्स, ध्यान रखना है सुखाते समय हमें इसमें कोई भी पानी का छींटा या कुछ भी नहीं लगना चाहिए पानी का, नहीं तो जो अचार है वो हमारा ख़राब हो जाता है।
अब हम एक पैन लेंगे और उसमें दो टेबलस्पून मेथी डाल देंगे। इस मेथी दाने को हमें हल्का सा लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक भून लेना है। जब ये अच्छी सी रोस्ट हो जाए, तब हम इसको मिक्सी के जार में पीस डालकर इसको हल्का सा दरदरा पीस लेंगे। हमें इसको पतला नहीं पीसना है फ्रेंड्स। अब हम इस पाउडर को, मेथी दाना पाउडर को, इस जो नमक का पानी है हम इसमें डाल देंगे। देखिए, और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मेथी दाना है पाउडर जो वो अच्छी तरीके से फूल जाए, इसलिए हम इसे ऐसा करते हैं। अब हम इसे ढककर तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं अब जो हमारा जो अचार है, आम का जो पीसेस हैं वो अच्छी तरीके से सूख चुके हैं। देखिए इसमें कोई भी नमी नहीं है, ये बिल्कुल सही है। अब हम एक पैन लेंगे और इसमें वन एंड हाफ कप सरसों का तेल ले लेंगे और गैस को ऑन कर लेंगे। इसमें हम वन टीस्पून हींग डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। जब ये तेल हल्का सा गर्म हो जाए तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और उसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। हमें मसाले लेंगे, हमने सब लिए हैं उसमें तीन टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर, ये हमने अब लिए है पचास ग्राम saunf. ये जो हमने saunf है इसको हल्का सा भून लिया है और उसको पीस लिया है। इसको भी हमने थोड़ा सा कोर्स पाउडर ही रखा है ताकि बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है हमें इसको। दो टीस्पून मैंने नमक लिया है, नमक हम ऑलरेडी भी डाल चुके हैं। वन फोर टीस्पून पीली सरसों है, हाफ टी स्पून मैंने kalonji ली है और हाफ टी स्पून ही हल्दी है। हल्दी भी हम ऑलरेडी डाल चुके हैं फ्रेंड्स। अब आप देख सकते हैं जो हमने मेथी दाना पाउडर नमक के पानी में भिगोया था वो मेथी फूल चुकी है। देखिए कितनी टाइट हो गई है। अब हम इसमें सभी मसाले डाल देंगे। लाल मिर्ची पाउडर, saunf का जो पाउडर था, हम इस फ्रेंड्स इसमें जो saunf पाउडर ज़्यादा इसलिए लेते हैं ताकि जो इससे अचार है मसाला बहुत ही अच्छा बनता है। पीली सरसों, kalonji, नमक, हल्दी पाउडर, हम इसमें सभी मसाले इसमें डाल दिए हैं और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स अचार बनाते समय हमें ये भी ध्यान रखना है कि हमारे जो हाथ हैं वो गीले नहीं होने चाहिए और कहीं भी पानी का छींटा, पानी नहीं गिरना चाहिए, तो नहीं तो जो हमारा अचार है वो ख़राब हो जाएगा। आप देख सकते हैं जो अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है मसाला हमारा, और जो हमारा जो तेल है वो भी अब ठंडा हो गया है। अब हम इस तेल में इस मसाले को मिक्स कर देंगे। देखिए, और अब हम इसको मिक्स कर लिया है। हमारा जो मसाला है तेल के साथ अच्छी तरह मिक्स हो गया है। अब हम इस मसाले को आम के पीसेज हैं उसमें डाल देंगे और उसको मिक्स करेंगे।
ये हमारा मिक्स हो चुका है। आपने देखिए जो अचार है वो बन के तैयार हो चुका है। देखने में कितना ही चटपटा और मसालेदार लग रहा है। फ्रेंड्स, आप भी इस अचार को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये अचार खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हम इस अचार को एक कांच के जार में स्टोर कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमें ध्यान रखना है स्टोर करते समय जो हमने जार लिया है वो गीला नहीं होना चाहिए, अच्छी तरीके से सूखा हुआ होना चाहिए। अगर वो गीला रह जाता है जार, हल्की सी भी नमी रह जाती है तो अचार जो है वो हमारा ख़राब हो जाता है। हमारा आम का जो अचार है वो बन के तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, आप इसे चाहें तो दो दिन धूप में भी रखकर छोड़ सकते हैं, तो उससे भी अचार अच्छा हो जाता है। आप भी फ्रेंड्स इस अचार को ट्राई कीजिएगा। होप ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और मेरे पेज को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। आपसे जल्दी मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.